सो हेलो लालाज और लालीज, अजय भैया हियर। तो स्टूडेंट्स सबसे पहले welcome to Unacademy MH board scholars. Students हम सभी को पता है कि आपके mht CET के रिजल्ट्स आउट हो गए हैं और आपके जो भी क्राइटेरिया है उस क्राइटेरिया में आप कैप राउंड के बाद आप कौन से क्राइटेरिया में आते हो। अभी आप बोलोगे बहुत सारे बच्चों को लगेगा कि भैया क्राइटेरिया की क्या चीजें होती है। उससे पहले स्टूडेंट्स आपके लिए एक वीडियो बनाया है विच इज दो घंटे पहले ही mht CET counselling पे। तो स्टूडेंट्स आप उस पर जरूर एक बार उस वीडियो को चेकआउट करना, क्योंकि उसमें मैंने 2022 के रेफरेंस से 2023 में किस प्रकार से आपको कॉलेजेस एलोकेट होंगे, कौन से परसेंटाइल पे आपको कॉलेजेस एलोकेट होंगे, this all the things I have cleared very much well. तो आप जरूर जाके चेक करना। और at the same way students MHT CET के जो एफसी सेंटर्स होते हैं विच इज फैसिलिटेशन सेंटर्स, उनके बारे में भी डिटेल में इंफॉर्मेशन दी है, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दी है टेलीग्राम की, ज्वाइन जरूर कर लेना है। और हाँ स्टूडेंट्स 2000 सब्सक्राइबर्स के हम बहुत ही ज्यादा नजदीक है, तो यार यहाँ से सब्सक्राइब और चैनल पर नए होंगे तो चैनल को शेयर कर देना है। सबसे पहले स्टूडेंट्स अगर हम यहाँ पे देखें MHT CET seat allotment 2023, जैसे कि आप क्लियरली देख सकते हो यहाँ पे मेंशन किया गया है the seat allotment of MHT CET 2023 will be released for the rounds 1, मतलब कि कैप राउंड की बात चल रही है, 1 2 3, it will be conducted through centralised admission process, जिनको हम कैप कहते हैं, ठीक है। तो उसका फुल फॉर्म भी आपको बहुत सारे बच्चों को नया नया मालूम पड़ा होगा। To check the MHT CET 2023 seat allotment result, candidates को लॉग इन करना पड़ेगा उनके फील्ड्स में, और उसके बाद उनको और एक चीज दिखेगी which is MHT CET reservation criteria. जी हाँ स्टूडेंट्स, Reservation Criteria मतलब कि आपके जो भी रिजर्व्ड कैटेगरी की बात कर रहा हूं मैं, तो जो भी बच्चे इस वीडियो को देख रहे हैं और अगर आप रिजर्व्ड कैटेगरी से आते हो और आपके दोस्त भी आते हैं तो उनके साथ ये वीडियो जरूर शेयर करना। सबसे पहले स्टूडेंट्स यहाँ पे मैं एक बार थोड़ा सा क्लियर कर देता हूँ। यस, अभी स्टूडेंट्स आप यहाँ पे देख सकते हो विच इज यहाँ पे दिया है शेड्यूल्ड कास्ट और scheduled caste converts to Buddhism, मतलब कि एससी। तो यहाँ पे जो परसेंटेज ऑफ रिजर्वेशन उनका दिया गया है विच इज अबाउट 13% उनका रिजर्वेशन है, मतलब कि कॉलेजेस जब एलोकेट होंगे तो उसमें से 13% एससी कैटेगरी के अंतर्गत जो भी विद्यार्थी, जो भी स्टूडेंट्स आते हैं उनको ये कॉलेजेस एलोकेट किए जाएंगे, उनकी जगह रिजर्व्ड है वहां पे। अभी परसेंटेज मतलब अगर आपको परसेंटेज नहीं समझ रहा है भैया परसेंटेज मतलब कैसा होता है, देखो अगर सपोज 100 है और 100 में से उन्होंने कहा है कि भाई 13 परसेंटेज एससी कैटेगरी के होंगे, तो 100 में से स्टूडेंट्स 13 जो सीट्स होंगे वो हमारे एससी कैटेगरी के होंगे, ऐसा आप एक अंदाजा लगा सकते हो, ठीक है।
आफ्टर दैट जो एसटी कैटेगरी में आते हैं, जिसको हम स्केड्यूल्ड ट्राइब्स कहते हैं या फिर शेड्यूल्ड ट्राइब्स हम जिसको कहते हैं, उनके हैं टोटल सेवन परसेंटेज, मतलब कि सात परसेंटेज उनकी जगह राखी होगी, राखी इन द सेंस कि रिजर्व्ड होगी गवर्नमेंट के तरफ से। उसके बाद विमुक्त जाति वीजे और फिर एनटी, मतलब कि डी नोटिफाइड ट्राइब्स हम जिनको कहते हैं एनटीए या फिर डीटी, तो उनके जो होंगे थ्री परसेंट उनके राखीव जगह होंगे, क्योंकि ज्यादा लोग उनके इस पर्टिकुलर कैटेगरी में नहीं आते हैं, इसके वजह से उनके परसेंटेज थोड़े थोड़े कम आपको दिख रहे हैं। फिर उसके बाद N T B two point five percent, N T C three point five percent, N T D ये आता है टू परसेंट। अभी स्टूडेंट्स ये आप कौन से कैटेगरी में आते हो, ये आपके पर्टिकुलर क्या बोलते हैं हम बर्थ सर्टिफिकेट, कास्ट वैलिडेशन, ये सभी चीज़ों में आपको गवर्नमेंट के तरफ से आपने अगर निकाला होगा तो आपको ये मिलेगा। उसके बाद हम आते हैं विच इज बैकवर्ड क्लास, या मतलब कि अदर बैकवर्ड क्लास जिनको हम कहते हैं ओबीसी कैटेगरी। तो ओबीसी कैटेगरी के लिए नाइनटीन परसेंट ये जो है ये फिक्स्ड किया गया है, रिजर्व्ड किया गया है, मतलब कि हर हंड्रेड बच्चे में से अगर उस कॉलेज में एडमिशन होगा तो हर नाइनटीन्थ बच्चा, मतलब कि नाइनटीन बच्चे उसमें से ओबीसी कैटेगरी के होंगे। यह है तुम्हारा perfect which is percentage given by the MHT CET cell 2023। उसके बाद socially and educationally backward classes जिसको हम एसईबीसी कहते हैं, तो उनके भी टोटल सिक्सटीन परसेंटेज दिए गए हैं। तो स्टूडेंट्स आप अगर इन कास्ट में से आते हो तो आपको बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है। अभी आप बोलोगे भैया ये हो नहीं रहा है, हंड्रेड परसेंटेज ये हो नहीं रहा है, लाला जो बाकी के परसेंटेज जो रिमेनिंग होते हैं वो ओपन कैटेगरी वालों के लिए होते हैं, ओपन वाले किधर जाएंगे, ओपन कैटेगरी के वाले के लिए होते हैं वो। ओपन कैटेगरी में बहुत सारे लोग आते हैं तो इसीलिए उनके लिए कैटेगरी वाइज अपने को दिया गया है सभी चीजें, ठीक है। सो ये देखो ये पूरी की पूरी ऑफिशियल है students, MHT CET reservation criteria 2023। उसके बाद स्टूडेंट्स जो भी फीस स्ट्रक्चर है, अगर फीस स्ट्रक्चर पे आपको डिटेल में वीडियो चाहिए तो जरूर मुझे नीचे कमेंट्स में बताना है। वैसे भी मैं एक पर्टिकुलर वीडियो उस पर्टिकुलर टॉपिक पे बनाने ही वाला हूँ। और हाँ स्टूडेंट्स, आप कौन से पर्टिकुलर सिटी से बिलोंग करते हो, कितने परसेंटाइल आए हैं और आप कौन से कैटेगरी में से आते हो, इनमें से मतलब कि S C, S T, VJ, D T, N T, N T B, N T C, N T D और ओबीसी और at the same way S C B C, आप इसमें से कौन से कैटेगरी में से आते हो जरूर भैया को नीचे कमेंट्स में बताना है। और हाँ स्टूडेंट्स, चैनल पे नहीं होंगे तो याद से भाई साहब यहाँ पे जो सब्सक्राइब का बटन आपको दिख रहा है, इस बटन पे आपको याद से क्लिक कर देना है और चैनल पे नए होंगे तो चैनल को शेयर कर देना है। I hope students this video was very much valuable for you. मिलते हैं स्टूडेंट्स अगले वीडियो में, टिल then peace out.